हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो फाइनली समय आ गया है वो जब इसका ऑनलाइन जो लिंक है वो एक्टिव हो गया फॉर्म अप्लाई का। पार्टिकुलर हम किस डिवीजन से बात करें हम वीडियो के आगे आपको बताएंगे। और फॉर्म अप्लाई करने से पहले दो तीन फैक्टर का आपको ध्यान रखना है, दो तीन बातों का आपको ध्यान रखना है। चाहे आपका कितना भी ज़्यादा परसेंटेज बन रहा हो, फिर भी अगर आप कुछ यहाँ पे जो सावधानी है उसे नहीं बरतोगे, अच्छे से फॉर्म अप्लाई नहीं करोगे तो आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। और मैं पहले एक बात यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इस फॉर्म को भरने के लिए कोई भी आपका एप्लीकेशन फीस नहीं लग रहा। फॉर्म को भरने में वीडियो को पहले एंड तक देख लीजिए, सारा कुछ समझ लीजिए। इसके बावजूद भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, वहां से कॉल करके मैसेज करके अपना जो डाउट है उसे क्लियर कर सकते हो। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे अप्रेंटिसशिप का पल पल का अपडेट आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह कंटिन्यू आपको देखने को मिलते रहते हैं। ये आपका ऑल इंडिया वैकेंसी है, तो ऑल ओवर भारत के जितने भी छात्र हैं ऑल ओवर इंडिया के कहीं से भी किसी भी कोने किसी भी राज्य शहर से बिलोंग करते हैं करते, करते हैं इस भर्ती का फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको नोटिफिकेशन पे आपको कौन कौन सा ट्रेड है वो आपको दिखा देते हैं, उसके बाद आपको ऑनलाइन का पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरा फुल प्रोसेस बताने वाले हैं। तो जैसा कि आप सभी को बता दें कि आज है आपका 8 जून 2023 और 8 जून 2023 से ही आपका SECR Nagpur South East Central Railway Nagpur का फॉर्म अप्लाई होना शुरू होगा। और देखिए जिसका भी कम परसेंटेज है, टेंथ प्लस ITI मिलाकर जिसका भी 80 से कम है या फिर 85 है, 75 है, 70 है, वो सभी छात्र इस भर्ती का फॉर्म को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। टोटल पोस्ट का बात करें तो सात सौ बहत्तर पोस्ट पे इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है दो डिपार्टमेंट की तरफ से, पहला आपका नागपुर मंडल और दूसरा आपका मोतीबाग। ठीक है, टोटल अगर बात करें तो 20 तरह के ट्रेड वाले इसमें फॉर्म भर सकते हैं। फटाफट करके एक बार ट्रेड दिखा देते हैं, उसके बाद सीधे आपको लेके चलेंगे कि आपको लाइव यहाँ पे हम करके दिखाएंगे फॉर्म कैसे अप्लाई होगा। सबसे पहले देख लीजिए, fitter, carpenter, welder, COPA, electrician, stenographer Hindi English का है, और plumber, painter, wireman, electronics mechanics, diesel mechanic और आपका ट्रिमर का है। और ये जो आपका देखिए ट्रेड है ना तेरह नंबर में, इसमें बहुत कम वैकेंसी आता है। ठीक है, बहुत कम डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसी रिलीज होता है। Mechanic, turner, dental laboratory technician, hospital waste, health stationery inspector, gas cutter और केबल ज्वाइंटर। टोटल अगर इसमें बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका 708 वैकेंसी। और वहीं अगर नेक्स्ट में बात करेंगे मोतीबाग, मोतीबाग वर्कशॉप नागपुर की तरफ से, जिसमें अगर ट्रेड का बात करेंगे तो छह ही ट्रेड को मौका दिया गया है, आप सभी देख सकते हो। और इसमें आपका चौंसठ वैकेंसी है, तो वहां पे हो गया आपका 700, यहाँ पे 8 वैकेंसी प्लस चौंसठ वैकेंसी। ठीक है, 708 प्लस चौंसठ करेंगे तो आपका सात सौ बहत्तर वैकेंसी के ऊपर इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। नागपुर मंडल में फॉर्म अप्लाई करना है तो आपको ये इस्टेब्लिशमेंट कोड से यहाँ पे सर्च करना है। हम पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। ठीक है, ये इस्टेब्लिशमेंट कोड है। वहीं अगर बात करेंगे मोतीबाग वर्कशॉप का, तो यहाँ पे देखिए मोतीबाग के लिए आपका ये इस्टेब्लिशमेंट कोड है। दोनों अलग अलग कोड है, इस्टेब्लिशमेंट कोड दोनों डिवीजन का यहाँ पे अलग अलग रखा गया, दोनों भर्ती का अलग अलग रखा गया। हम आपको ये भी साथ में बताएंगे वीडियो के आगे कि क्या आप दोनों डिवीजन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। अब चलते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे।
तो यहाँ से अब आपको बिल्कुल भी ये ध्यान से देखना है, ठीक है। यहाँ से वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो फिर आप कहीं पे भी चूक मिस्टेक कर सकते हो। सबसे पहले फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, क्योंकि साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का तीनों डिवीजन का रायपुर, बिलासपुर, नागपुर तीनों का फॉर्म आया और तीनों आपका नैप्स प्रोफाइल अप्रेंटिसशिप पोर्टल से ही भरा जा रहा। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है, apprenticeship India dot G O V dot in पे आना है। उसके बाद आने के बाद सबसे पहले आने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे करना है लॉगिन, ठीक है, लॉगिन कर लेना है। देखिए लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे साइड में एक कॉर्नर दिख रहा होगा, यहाँ पे लॉगिन रजिस्टर का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको देखिए आपके सामने इस तरह का इंटरफेस होगा, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस आने के बाद आपको यहाँ पे कैंडिडेट को सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप सभी कैंडिडेट हैं तो कैंडिडेट वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद क्या करना है, कैंडिडेट वाले ऑप्शन को जैसे ही आप सेलेक्ट करिएगा तो देखिए इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। उसमें आपको log in as a candidate वाले ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी वही ईमेल आईडी होना चाहिए जिसने आप जिस ईमेल आईडी से आपने अपना नेप्स प्रोफाइल को कंप्लीट किया है, ठीक है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे को मिलेगा और यहाँ पे आपको इंडिकेट किया जाएगा कि जो भी आपने नेप्स प्रोफाइल बनाते टाइम, ठीक है, रजिस्ट्रेशन के टाइम जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया था उस मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी जाएगा और ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। Enter six digit OTP, OTP जो है आपका सिक्स डिजिट का होगा और आपको यहाँ पे ईमेल आईडी, कैंडिडेट कोड और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर सारा कुछ दिखाई देगा। बटन पर क्लिक करिएगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और ऐसा इंटरफेस आते टाइम सबसे पहले और महत्वपूर्ण काम आपको यह देखना है कि क्या आपका प्रोफाइल 100% कंप्लीट है या फिर 100% कंप्लीट नहीं है। अगर आपका प्रोफाइल 100% कंप्लीट नहीं है तो सबसे पहले आपको अपना प्रोफाइल को 100% कंप्लीट करना है तो ही आपका फॉर्म अप्लाई होगा। अगर आपका ई केवाईसी नहीं हुआ है, मान लीजिए आपने अभी तक ई केवाईसी अपना नहीं किया है, तो कल ही इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो डाला है पूरा फुल डिटेल के साथ कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप करके अपना ई केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हो सिर्फ मोबाइल से, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको चेक कर लेना है कि आपका प्रोफाइल कितना परसेंट कंप्लीट है। अगर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है तो बहुत अच्छी बात है, आप अपना कोई भी अप्रेंटिसशिप का फॉर्म यहां से अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, इस प्रोसेस को देखने के बाद आपको यहां पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहां पे देखिए अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी का, ठीक है, यहां पे आपको एक अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी का एक ऑप्शन मिलेगा। तो उसके बाद आपको यहां पे देखिए एक अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहां पे देखिए अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी करके, ठीक है, जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख रहे हो। और उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको इस वाले कॉलम पे क्लिक करना है। ध्यान से देखिए, हम आपको अच्छे से पूरा समझा दे रहे हैं ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसी तरह यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि दोबारा देखने को आपको यहाँ पे ना पड़े, ठीक है। एक ही बार इतना अच्छे से देख लीजिए कि दोबारा वीडियो को देखने की जरूरत ना पड़े। उसके बाद आपको क्या करना है, सर्च बाय स्टैब्लिशमेंट नेम पे आपको आ जाना है। ध्यान से देखिए, सर्च बाय स्टैब्लिशमेंट नेम, ठीक है। इस पे आपको course type, search course, search location, ये सब कुछ नहीं देखना है। सीधा आपको क्या करना है, यहां पे आपको आ जाना है सर्च बाय स्टैब्लिशमेंट नेम में। उसके बाद आने के बाद आपको यहां पे क्या करना है, आपको देखिए स्क्रीन पे आपको इस्टेब्लिशमेंट कोड दिख रहा होगा, जो मैंने पहले वीडियो के पहले भी आपको बताया था। नहीं देखेंगे तो सबसे पहले वो आपको देख लीजिए जो आपको वीडियो का फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। वो करने के बाद जो इस्टेब्लिशमेंट कोड है वो देखने के बाद सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आपको किस डिवीजन में अप्लाई करना है। अगर आपको मोतीबाग वर्कशॉप में अप्लाई करना है तो उसका इस्टेब्लिशमेंट कोड अलग होगा, ठीक है। और अगर आपको नागपुर मंडल में अप्लाई करना है तो उसका इस्टेब्लिशमेंट कोड अलग होगा। हम दोनों आपको बताएंगे यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहला हम लेते हैं कि हमको मान लीजिए फॉर्म अप्लाई करना है नागपुर मंडल में, तो नागपुर मंडल में जो फॉर्म आप अप्लाई करिएगा उसका जो आपका इस्टेब्लिशमेंट कोड होगा, ध्यान से सुनिए, ऐसे भी आपको स्क्रीन पे यहाँ पे शो हो रहा होगा इस्टेब्लिशमेंट कोड क्या है, तो उसका इस्टेब्लिशमेंट कोड आपका ये है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको सर्च बाय इस्टेब्लिशमेंट में आ जाना है, इस्टेब्लिशमेंट नेम में। उसके बाद आपको जो यहाँ पे दिख रहा है ना इस्टेब्लिशमेंट कोड, उसको आपको यहाँ एक एक करके टाइप करना है, ठीक है। ध्यान से सुनिए, एक एक करके सभी कोड को आपको टाइप करना है। और मान लीजिए जैसे ही आप यहाँ पे चार पांच यहाँ पे वर्ड टाइप करिएगा ना, तो आपको ये वाला जो है ऑटोमेटिक शो होने लगेगा। तो कुछ कैंडिडेट क्या करते हैं, ध्यान से समझिएगा, यहीं पे समझने वाला पार्ट है, इसलिए आप बोलते हो कि मेरा यहाँ पे शो नहीं हो पा रहा, अप्लाई नहीं हो रहा। मेन रीजन यही होता है जिसके कारण आपको यहाँ पे अप्लाई करने में प्रॉब्लम होता है। और ये इतना डिटेल से कोई आपको बताता नहीं जितना डिटेल्स हमारे द्वारा आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके बताया जा रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस्टेब्लिशमेंट कोड को आपको एक एक करके यहाँ पे टाइप करना है। और मान लीजिए चार पांच कोड टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिक आपको ये शो होने लगेगा। तो आपको ये गलती नहीं करना, इस पे क्लिक आपको नहीं करना है। ये जो इस्टेब्लिशमेंट कोड दिख रहा इस पे आपको क्लिक नहीं करना है। आपको क्या करना है कि पूरा जितना भी इस्टेब्लिशमेंट नंबर है वो सारा इस्टेब्लिशमेंट नंबर आपको एक एक करके यहां पे टाइप कर देना है, ठीक है। एक एक करके आप यहां पे टाइप कर दिए। उसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है, इंटर भी नहीं करना है। एक एक करके वर्ड टाइप करने के बाद, जैसे मान लीजिए हम बता देते हैं, जैसे आपका E zero five two zero two seven zero और सिक्स नाइन फाइव, ये आपका इस्टेब्लिशमेंट कोड हो गया। इस इस्टेब्लिशमेंट कोड को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, कहीं साइड में क्लिक करना है। कहीं साइड में कहने का मतलब है कि कहीं आप इधर भी क्लिक कर सकते हो, यहाँ नीचे भी क्लिक कर सकते हो, कहीं कहीं पे भी आपको साइड में क्लिक करना है, इंटर नहीं करना है इस्टेब्लिशमेंट कोड डालने के बाद, ठीक है। आप कहीं भी साइड में क्लिक कर लीजिए, मान लीजिए हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे। क्लिक करने के बाद उसके बाद देखिए आपको क्या करना है। उसके बाद जैसे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट यहाँ पे देखोगे तो उसके बाद आपको फिर से आना है सर्च बाय इस्टेब्लिशमेंट नेम में और यहाँ पे आपको सर्च वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करिएगा तो आपके सामने यहाँ पे देखिए नीचे में ऑटोमेटिक दो ऑप्शन शो होगा, पहला आपका इस्टेब्लिशमेंट नेम का और दूसरा आपका बोर्ड का, south east central railway Nagpur division. तो पहला वाला आपको सेलेक्ट नहीं करना है, दूसरा वाला आपको सेलेक्ट करना है। और जैसे ही दूसरा वाला आप सेलेक्ट करिएगा तो उसके बाद आपको देखिए आपका अपॉर्चुनिटी आपके सामने शो होने लगेगा। I think जितना एक्सप्लेन से मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, आपके मन में आप कोई भी डाउट नहीं बचेगा और आप हर कैंडिडेट अपने मोबाइल से जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्लाई कर सकता है बिना कोई फीस के, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए 21 अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। कितना? 21 अपॉर्चुनिटी आपको शो हो रहा होगा। तो आप में देख लेना है कि आपका जो भी ट्रेड है, ठीक है, अब जिस भी ट्रेड से आपने आईटीआई किया है, जिस भी ट्रेड में आपका सर्टिफिकेट है, वो पार्टिकुलर ट्रेड को आपको सेलेक्ट कर लेना है। ऐसे स्क्रॉल करिएगा तो आपको सारा ट्रेड यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। अगर आप मान लीजिए किसी ट्रेड के बारे में डिटेल से जानना चाहते हो तो व्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन एक ट्रेड है, तो चलिए इलेक्ट्रीशियन को ही हम अप्लाई करके आपको बता देते हैं। तो इलेक्ट्रीशियन में आपको सबसे पहले क्या करना है, व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा इलेक्ट्रीशियन का। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए सारा कुछ आपको बताया जाएगा कि नंबर ऑफ कितना सीट है, कितना आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा, ठीक है, सारा कुछ आपको बताया जाएगा। यहाँ पे देखिए नागपुर महाराष्ट्र और आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के अंतर्गत आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो। उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटी, मतलब इस वाले कॉलम पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इसमें आपसे पूछा जा रहा कि सेलेक्ट प्रीफर्ड लोकेशन, इसमें आपको क्या करना है कि एनी लोकेशन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे क्लिक करिएगा तो आपके सामने देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि प्राइमरी लोकेशन, आपको प्राइमरी लोकेशन वाला को क्लिक करना है और उसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके बटन पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि आपका जो फॉर्म है, ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको क्लियर मेंशन किया जा रहा है कि आपका जो फॉर्म है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से अप्लाइड सक्सेसफुली, सक्सेसफुली आपका जो नैप्स प्रोफाइल पे आपका form railway apprenticeship south east central railway Nagpur division के लिए अप्लाई हो चुका है। बिल्कुल कोई भी फीस नहीं लग रहा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, कोई भी फीस नहीं लग रहा है। रेलवे की तरफ से जो भी यहाँ पे नैप्स प्रोफाइल से फॉर्म अप्लाई होता है उसमें कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं लगता है। उसके बाद देखिए आप यहाँ भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि ऑलरेडी अप्लाइड ऑन आठ जून दो हज़ार तेईस, मतलब अभी कुछ टाइम पहले ही इस कैंडिडेट का मैंने फॉर्म अप्लाई किया है, तो इसी के माध्यम से आपको भी यहाँ पे अपडेट किया जा रहा है। अब बात करते हैं कि एक और डिवीजन जो है उसके बारे में हम जैसे आपको मान लीजिए दोनों में अप्लाई करना है, ठीक है, दोनों में अप्लाई करना है तो दोनों में भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। पर मेरा उन कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि जिसका परसेंटेज ज्यादा है, 85 से ज्यादा है, वो कोशिश करिए एक ही डिवीजन में फॉर्म अप्लाई करने के लिए, क्योंकि अगर आप दोनों डिवीजन में फॉर्म अप्लाई कर दोगे तो फिर दोनों डिवीजन में आपका नाम आ जाएगा। इनसे उन सभी छात्रों को यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगा जिसका परसेंटेज कम है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है एट्टी से ज्यादा परसेंटेज वाले एक ही डिवीजन में फॉर्म अप्लाई करिए। अब मान लीजिए आपको अप्लाई करना है मोतीबाग वर्कशॉप में, तो उसका आपका स्टैब्लिशमेंट कोड ये है। सेम प्रोसीजर आपको इसमें भी फॉलो करना है। आपको सबसे पहले सर्च बाई स्टैब्लिशमेंट नेम में जाना है और वहां पे आपको ये जो स्टैब्लिशमेंट कोड है उसे सर्च करना है, ठीक है। सर्च करने के बाद आपको पहले साइड में क्लिक कर देना है, उसके बाद आपको फिर सर्च बाय स्टैब्लिशमेंट नेम पे क्लिक करना है। जैसे नेम पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने देखिए ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है, workshop Motibagh south east central रे, railway Nagpur सकते हो। अब बहुत सारे छात्रों के मन में ये डाउट होता है कि हमारा फॉर्म अप्लाई हुआ या फिर नहीं हुआ, उससे हम कैसे देख सकते हैं। तो चलिए वो भी हम आपका डाउट इसी वीडियो में क्लियर कर देते हैं। इसलिए मैंने पहले बोला कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, आपको धैर्य बना के यहाँ पे रहना है, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो आपका प्रोफाइल फोटो होगा, फोटो के बगल में आपका जो नाम होगा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम आपको अच्छे से समझाने की पूरी से पूरी कोशिश करेंगे।
आपको यहाँ पे देखिए आपका फोटो का बगल में एक आपका नाम होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपके सामने देखिए ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आपको एक डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा सेकंड में, ठीक है। सेकंड नंबर में आपको एक डैशबोर्ड का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, उस डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करिएगा ना तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन है, टोटल इनमें तीन एप्लीकेशन दिखा रहा, तो आप में जितना भी एप्लीकेशन होगा उस एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको जो भी जितने फॉर्म आप अप्लाई किए होंगे वो सारा फॉर्म आपको दिखाई देगा। जैसे अभी देखिए आज के डेट में ये फॉर्म अप्लाई किया गया तो सबसे टॉप में ये फॉर्म आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो देखिए आपका सारा फॉर्म का डिटेल आ गया, कब फॉर्म अप्लाई हुआ है, कितना सीट है, कहाँ लोकेशन है, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो इस तरह करके स्टेप बाय स्टेप आप भी अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद भी अगर आपके मन में जो भी क्वेश्चन आ रहा है इसको लेकर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। I think जो भी प्रोसीजर मैंने आज की इस वीडियो में डिटेल से बात की, उस ये प्रोसीजर आज से पहले आपको किसी ने डिटेल से नहीं बताई हो। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो इसी तरह लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।